दोस्तों, इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं टाटा पावर के बारे में। टाटा पावर को लेकर आज के दिन एक और बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। वहीं कल ही के दिन हमें टाटा पावर के बीच में एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग भी साइन होते हुए देखने को मिला था विंड प्रोजेक्ट को लेकर। लेकिन आज के दिन टाटा पावर को लेकर एक और एमओयू साइन किया गया है, जिसका एक पॉजिटिव आउटकम्स कल के दिन आपको टाटा पावर की शेयर प्राइस के ऊपर देखने को मिल सकता है। हालांकि उस एमओयू के ऊपर बात करें उससे पहले अगर आज के दिन टाटा पावर के ट्रेडिंग सेशन को आप देखेंगे तो यहाँ पर फर्स्ट सेशन में थोड़ी सी हमें यहाँ पर अच्छी तेज़ी बनते हुए देखने को मिली थी, लेकिन मार्केट में हो रही लगातार गिरावट के चलते यहाँ पर भी आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली और एक फ्लैट क्लोजिंग यहाँ पर देखने को मिल रही है। अब बात करें टाटा पावर को लेकर आज के दिन क्या बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टाटा पावर को लेकर आज के दिन दो बड़ी अपडेट्स हमें कॉर्पोरेट अनाउंसमेंट में देखने को मिल रही है, जिसमें पहली अपडेट्स तो हमें आरडब्ल्यूई के साथ में जो टाटा पावर ने एमओयू साइन किया है विंड प्रोजेक्ट को लेकर उसकी अपडेट देखने को मिल रही है। लेकिन उसी के साथ में आज के दिन हमें टाटा पावर के अंदर एक और बड़ी अपडेट्स देखने को मिल रही है, जहां पर प्रयागराज पावर जनरेशन कंपनी के साथ में जाग टेक्नोलॉजीज ने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है। तो आप देख सकते हैं ये न्यूज़ रिसेंटली अभी ही निकल कर आई है, जिसमें Prayagraj power generation company limited has signed an MOU with Zagg technology, जो कि जॉइंटली एस्टेब्लिश है इंडिया की first LiPORS pilot manufacturing plant at PPGCL, यानी कि Prayagraj power generation company limited. Prayagraj power generation company limited is a wholly owned subsidiary of Renascent power ventures limited incorporated in India, which is wholly owned subsidiary है ये टाटा पावर इंटी इंटरनेशनल लिमिटेड की। जी हाँ दोस्तों, तो ये जो आज के दिन हमें मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जाग टेक्नोलॉजीज और Prayagraj power generation company limited के बीच में साइन होते हुए देखने को मिल रहा है, इसका काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट टाटा पावर के शेयर होल्डर्स को भी मिलने वाला है। The partnership of Prayagraj Power Generation Company Limited with Zagg Technologies is in alignment with the Ministry of Environment, Forest and Climate Changes draft notification managing to 100% ash utilizations. तो जिस टेक्नोलॉजी पर हमारी गवर्नमेंट काम कर रही है उसी टेक्नोलॉजी को पूरी तरह से एडॉप्ट करने के लिए ये पार्टनरशिप आज के दिन हमें होते हुए देखने को मिल रही है। अगर हम इस टेक्नोलॉजी को सिंपल वे में समझने की कोशिश करें तो LiPORS technology involves a combination of mechanical, chemical and sintering process. It's a simple, novel and highly scalable production process हमें ये देखने को मिलती है और जिसमें लिपोर्स को यहाँ पर बनाया जाता है। तो आप देख सकते हैं ये पूरी प्रोसेस हमें देखने को मिलती है पावर स्टेशन से लेकर प्लांट तक, और अप साइकिलिंग की प्रोसेस भी हमें यहाँ पर देखने को मिलती है।
तो आज के दिन जो टाटा पावर के अंदर ये एमओयू साइन हुआ है, ये भी टाटा पावर के शेयर होल्डर्स के लिए काफ़ी पॉजिटिव न्यूज़ है। उसके अलावा आज के दिन हमें अग, हम अगर टाटा पावर के वॉल्यूम बेस्ड काम की बात करें तो आज के दिन भी हमें टाटा पावर के अंदर दो करोड़ तिरानवे लाख क्वांटिटी ट्रेड होते हुए देखने को मिल रही है। और सबसे अच्छी बात यह कि मार्केट में लगातार हो रही गिरावट के चलते भी यहाँ पर जो ऑर्डर बुक है उसमें काफ़ी अच्छी फ्रेश बाइंग कंटिन्यूसली आते हुए देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल अगर आपने टाटा पावर के अंदर Investment कर रखा है तो यहाँ पर आपको पैनिक लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। इस कंपनी की खास बात यह है कि ये कंपनी किसी एक सेक्टर में काम नहीं करते हुए बल्कि काफ़ी सारे सेक्टर्स में देखने को मिलती है, यानी कि काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिफाइड बिजनेस हमें कंपनी का देखने को मिलता है। और साथ ही साथ इस पर मार्केट कैपिटलाइजेशन भी ये कंपनी हमें काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग देखने को मिलती है। इकहत्तर हज़ार करोड़ रुपए का कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। वहीं अगर हम इसके प्राइस टू अर्निंग रेशियो की बात करें तो लगभग इकतालीस रुपए का हमें देखने को मिलता है। साथ ही साथ उनपचास हज़ार करोड़ रुपए का कंपनी के ऊपर डेप्ट है, लेकिन इसी के अगेंस्ट में कंपनी के पास में काफ़ी हेल्दी रिजर्व भी है। पिछले एक साल में कंपनी काफ़ी अच्छे रिटर्न्स अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दे चुकी है। और सबसे अच्छी बात तो ये है कि कंपनी काफ़ी शानदार प्रॉफिट मेंटेन करते हुए आ रही है। दिसंबर क्वार्टर में कंपनी ने यानी कि टाटा पावर ने 10,913 करोड़ रुपए की सेल्स जनरेट करी है, जिसके सामने अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो 1634 करोड़ रुपए का कंपनी ने ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी जनरेट किया है। जिसके सामने अगर कंपनी के नेट प्रॉफिट को भी अगर आप देखेंगे तो 426 करोड़ रुपए के नेट प्रॉफिट में कंपनी काफ़ी शानदार देखने को मिल रही है, जो कि मार्च 2019 से लेकर अभी तक में सबसे हाईएस्ट है। अगर हम टाटा पावर के टेक्निकल लेवल्स की भी बात करें तो टाटा पावर का आरएसआई लेवल और एमएफआई लेवल पूरी तरीके से मिड रेंज में देखने को मिल रहा है। तो यदि आप इस शेयर्स के अंदर खरीदारी करना चाहते हैं तो डेफिनेटली लॉन्ग टर्म पर्पज से आप यहां पर Investment कर सकते हैं। उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।